लोकसभा चुनाव से पहले हुआ सपा बसपा गठबंधन दरकता हुआ दिखाई दे रहा है। बहुजन समाज पार्टी के सुप्रीमो मायावती ने दिल्ली में सोमवार को बैठक बुलाई और इस बैठक में गठबंधन के टूटने के संकेत दिए थे। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी उन्होंने अस्थायी तौर पर गठबंधन पर रोक लगाई। इस पर उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम Keshav Prasad Maurya ने चुटकी ली है। उन्होंने लगातार दो ट्वीट किए। एक ट्वीट में Keshav Prasad Maurya ने लिखा है कि अब हाथी नहीं करेगा साइकिल की सवारी, मायावती जी अकेले ही लड़ेगी सभी सीटों पर उपचुनाव। आखिर में बुआ ने बबुआ को धोखा दे ही दिया। हाथी और साइकिल का कोई मेल ही नहीं था, ये तो सिर्फ मोदी जी का विरोध ही था। मौर्य ने अपने एक अन्य ट्वीट में कहा कि प्रदेश में अपना अस्तित्व बचाने के लिए बुआ बबुआ साथ साथ आए थे, लेकिन जनता तो सारा सच पहले से ही जानती थी और उसने सोच समझकर ही वोट किया। सूत्रों के मुताबिक दिल्ली के सेंट्रल ऑफिस में सोमवार को हुई समीक्षा बैठक में मायावती गठबंधन से नाखुश नजर आई। उन्होंने कहा कि गठबंधन से पार्टी को फायदा नहीं हुआ, यादव का वोट हमारी पार्टी को ट्रांसफर नहीं हुआ। सूत्रों की माने तो बीएसपी पदाधिकारियों से मिले फीडबैक के बाद मायावती ने बैठक में कहा कि गठबंधन का वोट चुनाव में ट्रांसफर नहीं हुआ, लिहाजा आगामी उपचुनाव में बीएसपी अकेले ही लड़ेगी। बता दें कि लोकसभा चुनाव में बीएसपी के 10 प्रत्याशी संसद पहुंचे हैं। लोकसभा चुनाव में 10 विधायक चुनाव जीतकर संसद पहुंचने में कामयाब रहे। ऐसे में विधानसभा की इन सीटों पर छह महीने के अंदर उपचुनाव कराना अनिवार्य है। वर्ष 2019 लोकसभा चुनाव में बीएसपी को संतोषजनक सीटें न मिलने और कुछ प्रदेशों में करारी हार को लेकर मायावती ने पार्टी कार्यकर्ताओं की अखिल भारतीय स्तर पर मीटिंग बुलाई थी। यूपी के सभी बसपा सांसदों और जिलाध्यक्षों के साथ बैठक में मायावती ने कहा कि पार्टी सभी विधानसभा सीटों पर उपचुनाव लड़ेगी और अब 50 फीसदी वोट का लक्ष्य लेकर राजनीति करनी है। मायावती ने ईवीएम में धांधली का भी आरोप लगाया।